Hello everyone, welcome to my channel. आज मैंने बहुत ही टेस्टी और बिल्कुल मार्केट जैसा egg roll की रेसिपी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। तो चलिए प्रोसेस शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने मैदा लिया है। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो बना देंगे। आप मैदा की जगह आटा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। इसमें एक चम्मच हम ऑयल डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे अच्छे से। अब इसको कवर करके हम 15 मिनट के लिए रख देंगे। यहाँ पर मैंने एक बेलन लिया है। अब हम मैदा का एक रोटी बना देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक अंडा लिया है, अंडे को हमने तोड़ दिया। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चिली फ्लेक्स के जगह रेड चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हमने एक तावा गरम कर लिया। अब इसमें हमने रोटी डाल दिया। अब इसको पलट देंगे। अब थोड़ा सा ऑयल डालेंगे हम और ऑयल को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे रोटी में। अब इसको पलट देंगे हम और फिर से थोड़ा सा ऑयल हम स्प्रेड करेंगे। यहाँ पर हमारा रोटी जो है वो तैयार हो चुका है। सेम तावा में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल को थोड़ा सा स्प्रेड कर देंगे। अब इसमें हम अंडा डाल देंगे। गैस का फ्लेम हमने लो रखा है। अब हम रोटी डाल देंगे अंडे के ऊपर और इसको 1 मिनट पकने देंगे। अब हमने इसको पलट दिया है और इसका दूसरा साइड को भी थोड़ा सा फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पर हमारा egg roll हो चुका है। अब इसमें हम स्टफिंग करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर मैंने थोड़ा सा टमाटो सॉस लिया है और टमाटो सॉस को यहाँ पर हमने स्प्रेड कर लिया अच्छे से। अब इसमें हम थोड़ा सा चिल्ली सॉस डालेंगे और चिल्ली सॉस को भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। अब इसमें हम कटा हुआ प्याज डाल देंगे। अब थोड़ा सा लाइम जूस हम डालेंगे इसके ऊपर और रोटी को इस तरह से हम रोल कर देंगे। तो देखिए कितना इजी प्रोसेस है और कितना जल्दी ये बन जाता है। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। Thank you.